ऐसे संकर के समय जब हम साथ मिलकर के काम करते हैं तो कितना उत्तम परना मिलता है उसी दिन सुबह ही मैंने मानि मुक्रमिंद्री जी से बात की थी और मैंने कहां था कि हम हर प्रकार की व्यवस्ता को मुबिलाइज कर रहे हैं इतना जल्दी पहुंच सकते हैं पहुंचते हैं मैंने हमारे के मोस को भी तुरंत यहां भेजा था चाहे स्पी आरेट के लोग हो, एंडियारट के लोग हो, सेना के लोग हो, पुलिस के ज़वान हो, स्थानिय मेडिकल के लोग हो यहां के एंजियोज हो, सेवाबावी समस्ताय हो, हर कोई बिना रुके तुरंत ही आपदा प्रभाविक लोगों के मदश के लिए पहुंचने का प्रयास किया जिन परीजनों ने अपने स्वेजन खोये हैं, उसकी पूर्ति करना तो हम मनुष्य के लिए संभव नहीं है लेकिन उनका भावी जीवन है, उनके सपने चुर चुर नहों हो जाएं, यह हम सब का सामुहिक दाईत्व हैं और भारत सरकार और देश इस संकित की घड़ी में यहां के पीडितों के साथ हैं सरकार को जो कल मैंने हमारे इंटरनल मिनिस्टर्स की जो कोडनेशन की टीम थी उनको भी यहां भेजाता, वो कल माने मुक्रमेदर इजिस मिले थे, आपके अधिकारियों से ही मिले थे और भी सारे चीजों को देख करके गए हैं और जैसा माने मुक्रमेदर इजिने मुझे बताया हैं कि वो एक पूरा डिटेल में मेमोरनम भेजेंगे और मैं विश्वाद दिलाना हूँ इन परिजनों को भी कि वे अकेले नहीं हैं इस दूप की घड़ी में चाहे राज्य सरकार हो केंदर सरकार हो या देश के जन जन नागरिक हो हम सब उस संक्यत की घड़ी में उनके साथ हैं सरकार ने जो नितिनियमों के रत जो आपदा प्रबंदन के लिए राशी बेखते हैं उसका काफी हिस्सा पहले ही दिया हुआ है और भी हिस्सा हमने तुरंट रिलिज किया है और जैसे ही मेमोरनम आएगा तो बहुत ही उदारता पूरवक इन सारी समस्याओं के समाधान के लिए तेरल सरकार के साथ भारत सरकार खड़ी रहेगी और मैं नहीं मामता हूँ कि धंके भाव में यहां कोई काम रुकेगा जहां तक जानहानी हुई हैं हमारे लिए इन परीजनों को फरीज फिर से एक बार क्योंकि छोटे बच्चे हैं परिवार में सब कुछ खोड़ चुके हैं इनके लिए एक लंगे समय की योजना हम लोगों को बनानी होगी मैं आशा करता हूँ कि राजी सरकार उस पर भी विस्तार से करेगी और उसमें भी जो कुछ बारत सरकार अपना हाथ बटा सकती हैं वो बटाएगी लिए मैंने जैसे अभी मोकमेंटर जी बता रहे हैं